हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है छब्बीस सितंबर और आज के इस वीडियो में हम छब्बीस सितंबर से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। रिवीजन कर लेते हैं। कल यानी कि पच्चीस सितंबर को हम लोगों ने पढ़ा था कि नेक्स्ट ईयर जो पंद्रहवां ब्रिक्स होगा जिसकी मेजबानी साउथ अफ्रीका करेगा। हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं दिलीप टर्की। आर ई सी जो है ये भारत की बारहवीं महारत्न कंपनी बनी है और समुद्री गायों के संरक्षण के लिए पहला ये जो रिजर्व है स्थापित किया गया है तमिलनाडु में। दौलताबाद किले का नाम बदल करके देवगिरी किया गया है जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। अभी हाल ही में एशियाई विकास आउटलुक रिपोर्ट रिलीज की गई है जिसमें कि भारत की अर्थव्यवस्था सात प्रतिशत अनुमानित की गई है इस साल के लिए। अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस तेईस सितंबर को मनाया जाता है। विश्व का सबसे ऊंचा पुल हिमाचल प्रदेश में बनाया जाएगा। और अभी हाल ही में जो एशिया पाम ऑयल अलायंस का गठन किया गया है इसके पहले अध्यक्ष के रूप में <clears throat> Atul Chaturvedi की नियुक्ति की गई है। ये सभी क्वेश्चंस हम लोगों ने कल पढ़ लिए थे और आप लोगों ने इसका रिवीजन भी किया था क्विज फॉर्मेट में। क्विज आप लोगों ने कहाँ सॉल्व करी थी? मेरे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम में आप लोगों को जाना है और kalyanimam P D F search करना है। कुछ फेक चैनल भी बनने लगे हैं इसलिए मैं इसमें आप लोगों को डेली ही अपने चैनल का नाम बता रही हूँ। ऑलमोस्ट सोलह हजार सब्सक्राइबर वहाँ हम कंप्लीट करने जा रहे हैं, वहाँ आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला पूरे हाथ यानी कि फुल आर्म, मतलब कि कंधे से लेकर के ये पूरा फुल आर्म ट्रांसप्लांट हुआ है? तो अभी हाल ही में देखिए केरल में भारत का ये जो पहला फुल आर्म है ये ट्रांसप्लांट हुआ है। और ये जो उपलब्धि है अभी हाल ही में केरल के कोच्चि में स्थित जो अमृता हॉस्पिटल है इन्होंने ये उपलब्धि हासिल की है। जिन मरीजों को जो ट्रांसप्लांट किया गया है, हालांकि नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, ना ही नाम एग्जाम में पूछा जाएगा, लेकिन मैं जानकारी के लिए बता देती हूँ। एक इराकी नागरिक थे यूसुफ हसन सईद जिनकी उम्र उनतीस साल, और दूसरे कर्नाटक के थे अमरेश जिनकी उम्र पच्चीस साल थी। इन दोनों का ना बिजली का करंट लगने के कारण इन्होंने अपने हाथ गंवा दिए थे। अभी तक आप लोग हार्ट ट्रांसप्लांट यानी हृदय प्रत्यारोपण ही पढ़ते पढ़ते थे। अब ये पूरा आर्म ही, पूरा हाथ ही ट्रांसप्लांट कर दिया गया है जो कि सफल रहा है। दुनिया में अभी तक तीन ही ऐसे केसेस देखने को मिले हैं जहां पूरे हाथ का ट्रांसप्लांट हुआ है और इसमें से भारत में ऐसा पहली बार हो रहा है। कहाँ हुआ है? तो केरल में हुआ है। चलिए थोड़ा सा हार्ट ट्रांसप्लांट भी मैं आप लोगों को रिलेट करा ही देती हूँ। देखिए दुनिया में जो पहला हृदय प्रत्यारोपण या हार्ट ट्रांसप्लांट आप कह सकते हैं ये कहाँ हुआ था? दुनिया में पहला यदि पूछा जाए तो ये साउथ अफ्रीका में हुआ था। कब हुआ था? साउथ अफ्रीका में हुआ था ये दिसंबर उन्नीस सौ सरसठ, उन्नीस सौ सड़सठ में। जो क्रिश्चियन बर्नार्ड थे ना, इन्होंने किया था ये सफल हृदय प्रत्यारोपण साउथ अफ्रीका के केप टाउन में। लेकिन भारत में यदि पूछा जाए कि भारत में पहला हृदय प्रत्यारोपण कब किया गया तो ये उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था डॉक्टर वेणुगोपाल के द्वारा। तो दोनों ही याद रखेंगे। अच्छा, एक और ट्रांसप्लांट यदि आप रिलेट कर सको, यहाँ मैं लिख देती हूँ।
अभी ये इसी साल की न्यूज है कि किसी भी मनुष्य में सुअर का हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया। ये न्यूज ना इस साल चर्चे में थी। दुनिया का पहला सुअर का हार्ट ट्रांसप्लांट ये अमेरिका में किया गया। अमेरिका में संतावन वर्षीय एक व्यक्ति थे, मैं यहाँ नाम भी लिख देती हूँ, डेविड बेनेट। इन पर सुअर का हार्ट लगाया गया और ये सफल नहीं रहा था। बाद में ना डेविड बेनेट है जो कि निपट लिए थे, है ना, मतलब कि डेथ हो गई थी इनकी बाद में, तो ये असफल रहा था। यदि हम बात करें केरला की, इसकी राजधानी हो जाएगी तिरुअनंतपुरम, मुख्यमंत्री हो जाएंगे पिनरई विजयन, राज्यपाल हो जाएंगे Arif Mohammad Khan. Important national park की यदि मैं बात करूं, एराविकुलम नेशनल पार्क, दो ही इंपॉर्टेंट मैंने आप लोगों को याद कराए हैं। एक तो एराविकुलम नेशनल पार्क है, दूसरा इसमें एक साइलेंट वैली। अच्छा स्पेलिंग ना, स्पेलिंग और इसके अलावा राइटिंग थोड़ी मुझे अच्छी करनी पड़ेगी, क्या पता कब टीवी में मेरी ये पीडीएफ देखने को मिल जाए। उस दिन के बी सी में देखने को मिला तो राइटिंग इतनी गंदी लग रही थी, मैंने तो सोचा भी नहीं था कि ऐसे सामने देखने को मिल जाएगा, लेकिन कोई बात नहीं, खुशी भी हुई देख करके। और एक पेरियार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, यहाँ आप रिलेट कर सकते हो, पेरियार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये हो गया केरला का। फिर शांत घाटी यही है, ये मैंने बता दिया। अच्छा लेक यदि आप रिलेट करोगे तो दो इंपॉर्टेंट लेक भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ। एक वेम्बनाद लेक हो जाएगा, ठीक है। वेम्बनाद के अलावा आप लोगों को एक अष्टमुदी लेक, ये याद रखना है। तो केरल की दो लेक आप लोगों ने याद रखनी है। फिर भारत का पहला जेंडर पार्क यदि पूछा जाए ना, तो ये इसी केरल में स्थापित किया गया। भारत का पहला इंडियन वुमन ट्रेड सेंटर भी केरल में ही, और फ्री इंटरनेट की फैसिलिटी प्रोवाइड कराने वाला भी पहला राज्य ये केरल हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलने से पहले हम अदर ऑप्शन को डिस्कशन कर लेते हैं। बात की जा रही है भारत के पहले की, तो भारत का पहला क्या गुजरात में, ऐसे रिलेट कर सकते हो कि सेमीकंडक्टर पॉलिसी लागू करने वाला भारत का जो पहला राज्य है ये गुजरात बना है। हरियाणा, हरियाणा में आ, आ, क्या हम लोगों ने पढ़ा है, एयर टैक्सी, हिसार से एयर टैक्सी सर्विस की शुरुआत। हरियाणा में भारत की पहली एयर टैक्सी की शुरुआत की गई। और दिल्ली में वृक्षारोपण नीति लागू करने वाला ये पहला यू टी या राज्य भी कहें तो यही बना है। हाल ही में भारत में सोलर फर्म स्थापित करने वाली पहली ई पहली कंपनी कौन बनी, ये नहीं होना चाहिए, पहली ई कंपनी कौन बनी है, ये आगे पीछे हो गया है, ये मैं मॉडिफाई कर दूंगी। तो अभी हाल ही में ना जो अमेज़न है ये भारत में सोलर फर्म्स स्थापित करने जा रही है। किस राज्य में करने जा रही है, तो राजस्थान में करने जा रही है। क्योंकि देखिए सोलर एनर्जी के क्षेत्र में ना कार्य करने के लिए वैसे ही राजस्थान काफी समय से एक्टिव है। एक तो रीजन है कि एरिया यहाँ ज्यादा मिल जाता है, एरिया वाइज भारत का सबसे बड़ा राज्य है और रेगिस्तान के कारण ना गर्म क्षेत्र भी है, तो यहाँ से फायदा मिलता है। तो तीन नए सोलर फर्म्स ये स्थापित करेगी अमेज़न, कहाँ करेगी, तो ये राजस्थान में करेगी। और ये ऐसा पहली बार हो रहा है कि किसी ई कॉमर्स कंपनी के द्वारा देश में सोलर फार्म स्थापित किए जा रहे हैं। इसकी संयुक्त ऊर्जा क्षमता होगी चार सौ बीस मेगावाट की और इसका लक्ष्य है दो हज़ार पच्चीस तक अपने व्यवसाय में हंड्रेड परसेंट रिन्यूएबल एनर्जी का उपयोग किया जाए। ठीक है, थोड़ा सा अमेज़न के बारे में यदि हम बात करें तो ये दुनिया की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है। वैसे अमेज़न रिवर है ना, ये साउथ अमेरिका में प्रवाहित होती है और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नदी, नील के बाद दूसरी सबसे बड़ी नदी, लेकिन चौड़ाई में हम देखें तो अमेज़न ही टॉप पर है। तो अमेज़न कंपनी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी। सिएटल यू एस ए में इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा। फाउंडर आप जानते ही हैं कौन है फाउंडर अमेज़न के, जेफ बेजोस, और प्रेजेंट टाइम में सी ई ओ एंडी जैसी है। ठीक है, अब अमेज़न का डिस्कशन हो गया। फ्लिपकार्ट के बारे में यदि मैं बात करूँ तो फ्लिपकार्ट की स्थापना ना दो हज़ार सात में की गई थी सचिन बंसल और बिन्नी बंसल के द्वारा। हेडक्वार्टर इसका हो जाएगा बैंगलोर कर्नाटक में। फिर मिंट्रा के बारे में यदि डिस्कशन करें तो मिंट्रा भी क्यों चर्चे में आया था? नंदिता सिन्हा के कारण। मैंने आप लोगों को अपॉइंटमेंट वाले वीडियो में बताया था कि अभी हाल ही में मिंट्रा की नई सी ई ओ जो बनी है ये नंदिता सिन्हा ही बनी है। फिर वॉलमार्ट के बारे में यदि हम डिस्कशन करें तो उन्नीस सौ बासठ नाइनटीन सिक्सटी टू में इसकी स्थापना हुई, यू एस ए में इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलें यदि हम कि मवेशी नियंत्रण विधेयक को वापस करने का निर्णय किस राज्य सरकार ने लिया है? तो अभी हाल ही में गुजरात गवर्नमेंट के द्वारा ये जो मवेशी संरक्षण नियंत्रण विधेयक लाया गया था कुछ महीने पहले, लेकिन अभी जो पशुपालक है, मतलब कि जो भी पशुपालक है इस बिल का विरोध कर रहे हैं, जिसके कारण ये बिल इन्हें वापस लेना पड़ रहा है। बिल में इस बात का उल्लेख किया गया था कि जो भी मवेशी पालने वाले लोग हैं इनके पास लाइसेंस होना कंपलसरी है और उनके पशुओं को यदि ऐसे ही आवारा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, अच्छा आवारा मैं इसलिए कहती हूँ कि भाई जिस पर किसी का मालिकाना हक नहीं होता और गाय ऐसे ही सड़क पर घूमते रहती, क्योंकि एक स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि आप गाय माता को कैसे आवारा कह सकती। देखिए गाय माता को मैं आवारा नहीं कह रही हूँ, आवारा एक शब्द है मतलब कि जो सड़क पर ऐसे ही घूमते फिरते मिल जाए और जिस पर किसी का मालिकाना हक ना हो, ऐसे ही अपने पालतू पशुओं को यदि कोई सड़क पर छोड़ देते तो हम आवारा कहते। कोई डिसरिस्पेक्ट नहीं किया मैंने, पहले ही क्लियर कर दूं। तो ऐसे में प्रावधान था कि आवारा घूमते पाए जाने पर जेल तक की सजा इसमें हो सकती है। फिर बाद में इसका काफी ज्यादा विरोध भी चला, तो अभी पशुपालक इसका विरोध कर रहे थे, जिसके कारण आ, सरकार को ये जो बिल है वापस लेना पड़ा था। ठीक है, तो गुजरात के बारे में यदि हम डिस्कशन करें, इसकी राजधानी हो जाएगी गांधीनगर। गांधीनगर ये अमित शाह जी का निर्वाचन क्षेत्र हो जाएगा। स्थापना तो अस, गुजरात और महाराष्ट्र दोनों का स्थापना दिवस एक मई है। एक मई उन्नीस सौ साठ में ये अलग राज्य बना था गुजरात। लोकसभा सीटें छब्बीस, राज्यसभा सीटें ग्यारह है और गिर गिर वंसदा, ब्लैक बक मरीन, ये सभी नेशनल पार्क मैंने याद करा है। Nal Sarovar wild life sanctuary relate कर सकते हो। प्रमुख नृत्य में डांडिया गरबा ये हो गया। फिर जी I tag में पेठापुर ब्लॉकिंग प्रिंटिंग को जी I tag मिला है। रिसेंटली मैंने बता ही दिया कि सेमीकंडक्टर पॉलिसी लागू करने वाला ये भारत का पहला राज्य है। जूनागढ़ में ना लास्ट ईयर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुनिया का सबसे लंबा मंदिर रोपवे का उद्घाटन किया था। भावनगर में दुनिया का पहला सी एन जी पोर्ट टर्मिनल ये स्थापित किया गया है। और सूरत में जो पहली बुलेट ट्रेन चलने जा रही है ना, इसका स्टेशन है जो सूरत में ही स्थापित किया गया है। अहमदाबाद में दुनिया का सबसे बड़ा cricket stadium Narendra Modi stadium ये स्थापित किया गया। और महिसागर में भारत का पहला डायनासोर पार्क आप लोगों को याद रखना है। अब राजस्थान के बारे में भी हम डिस्कस करें तो कोई विधेयक वापस लिया जा रहा है, चलो यहाँ कुछ बिल ही रिलेट करें हम। तो राइट टू हेल्थ बिल लाने वाला भारत का पहला राज्य राजस्थान बना है। केरल में जी एस टी चोरी को रोकने के लिए अभी हाल ही में लकी बिल चर्चे में रहा था। और दिल्ली सरकार की एक योजना थी जो कि वापस हो गई है, हर घर राशन योजना। धांधली के चलते धांधली का आरोप लगाया गया इस योजना में और ये बंद कर दी गई है। दिल्ली हाई कोर्ट ने इस पर पाबंदी लगा दी थी। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने हमर बेटी हमर मान abhiyan की शुरुआत की है? तो ऐसी योजना भी हाल ही में लेकर के आई है Chhattisgarh government. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। मतलब कि यह बेटियों को सशक्त या वुमेन एम्पावरमेंट को बढ़ावा देने के लिए और इन्हें सिक्योरिटी प्रोवाइड कराने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई है, जिसके तहत राज्य पुलिस की महिला अधिकारी एवं कर्मचारी प्रदेश के सभी जिलों में स्कूल कॉलेजेस में जाकर के बेटियों को उनके कानूनी अधिकार, गुड टच, बैड टच, छेड़खानी, यौन शोषण, साइबर क्राइम, इन सभी के प्रति अवेयर करते दिखाई देंगी। छत्तीसगढ़ के बारे में यदि मैं बात करूँ तो इसकी राजधानी हो जाएगी रायपुर। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, अच्छा मैप, हाँ ठीक है, भूपेश बघेल। राज्यपाल हो जाएंगी Anusuiya Uikey. Indira Kanger Guru Ghasidas national park, Achanakmar wild life sanctuary यही स्थित हो जाएगा। अंबिकापुर आप देख पा रहे हैं भारत का पहला गार्बेज कैफे ये छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर में ही स्थापित किया गया है। अभी हाल ही में फसलों का एक त्योहार है हरेली फेस्टिवल, ये छत्तीसगढ़ में ही मनाया गया। चलिए यहाँ से हम योजना रिलेट कर ही रहे हैं तो छत्तीसगढ़ की कुछ योजना मैं यहाँ मैप के पास ही लिख देती हूँ ताकि आप लोगों को याद करने में आसानी हो। देखिए मितान योजना, मितान मतलब यहाँ ना दोस्त को मित्र कहा जाता है, मित्र यानी कि मितान छत्तीसगढ़ी लैंग्वेज में। तो मितान योजना छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट लेकर के आई थी। फिर गायों के लिए अभी हाल ही में मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल अरे राइटिंग क्या ही कहें, थोड़ी सी बिगड़ जाती है बीच बीच में, मैं ऐसे ही बता देती हूँ। मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा योजना, ये दो दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया है कि छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की ही पहल है। फिर चलिए योजना ही रिलेट कर लेते हैं, क्योंकि महिलाओं और बेटियों के लिए कोई योजना है तो ऑप्शन भी मैंने कुछ ऐसे सेट किए हैं जिससे कि आप महिलाओं के हित या बेटियों के हित में शुरू की गई योजना अन्य सरकार की रिलेट कर सकते हो। जैसे कि छत्तीसगढ़ से ही शुरू करें तो कौशल्या मातृत्व योजना, ये छत्तीसगढ़ से आप रिलेट कर लीजिए। मध्य प्रदेश सरकार की लाडली लक्ष्मी योजना का दूसरा एडिशन लाडली लक्ष्मी योजना टू पॉइंट ओ लॉन्च किया गया है। वैसे लाडली लक्ष्मी योजना की शुरुआत यहाँ दो हज़ार सात में हुई थी। राजस्थान महिलाओं के लिए इसने अभी हाल ही में राजस्थान महिला निधि योजना की शुरुआत की है। अब असम की एक योजना ये एग्जाम का पार्ट बन भी चुकी है, अरुंधति योजना। अरुंधति योजना ये इसलिए लेकर के आई थी असम गवर्नमेंट क्योंकि ये महिलाओं को, मतलब कि जो बच्चियां हैं इनके शादी में एक तोला सोना गरीब परिवार की लड़कियों को ये दे रही थी असम गवर्नमेंट। हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सा बल्लेबाज है जो कि I C C T twenty international ranking में टॉप पर रहे हैं? तो Mohammad Rizwan I C C T twenty international ranking में टॉप पर रहे हैं। कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो ये पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं। विराट कोहली, इन्होंने भी हाल ही में अपना इकहत्तरवां इंटरनेशनल सेंचुरी जड़ा है और इंस्टाग्राम पर सबसे ज्यादा फॉलो किए जाने वाले एशियाई सेलिब्रिटी कह लें या फिर एथलीट कह लें। रोहित शर्मा, ये ऑस्ट्रे मतलब टी ट्वेंटी कैप, अभी जो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल, माफ कीजिएगा, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा ना ऑस्ट्रेलिया में होगा, इसके लिए ये कैप्टन है भारत की तरफ से। और बाबर आजम, ये किस देश के खिलाड़ी, ये भी पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं। आर बी आई ने अभी हाल ही में किस सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो आर बी आई ने अभी हाल ही में लक्ष्मी सहकारी बैंक, लक्ष्मी सहकारी बैंक कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र का ये बैंक है, जिसका लाइसेंस रद्द किया आर बी आई ने। पूंजी के अभाव के चलते आर बी आई ने यह फैसला किया है। आर बी आई बैंकों का बैंक, इसकी स्थापना की गई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस में। हेडक्वार्टर आप जानते ही हैं मुंबई महाराष्ट्र में हो जाएगा और इसके जो गवर्नर है ये हो जाएंगे शक्तिकांत दास। अच्छा, आर बी आई से रिलेटेड एक फैक्ट मैंने आप लोगों को बताया था कुछ समय पहले ही। आर बी आई ने ना बैंकिंग धोखाधड़ी से बचने के लिए जो हमारे भाला फेंक के खिलाड़ी है नीरज चोपड़ा, इन्हें मतलब साझेदार चुना था ब्रांड एम्बेसडर के रूप में <clears throat> Neeraj Chopra की नियुक्ति की गई थी। और आर बी आई ने अभी हाल ही में बैंकिंग धोखाधड़ी से निपटने के लिए ही पॉजिटिव पे पहल की भी शुरुआत की थी। मैं नीचे लिख भी देती हूँ।
पॉजिटिव पे। और अच्छा, रेपो रेट क्या चल रही है इस समय? देखो रेपो रेट करंट की याद रखना चेंज हो चुकी है फाइव पॉइंट नाइन परसेंट, ये हो गई है रेपो रेट आर बी आई की। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलें। किस राज्य को भारत का पहला हिमस्खलन, हिमस्खलन मतलब कि जो लैंडस्लाइड की घटना आप पढ़ते हैं, राडार मिला है? तो अभी हाल ही में सिक्किम राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। भारतीय सेना और रक्षा भू सूचना विज्ञान अनुसंधान के द्वारा उत्तरी सिक्किम सिक्किम में हिमस्खलन निगरानी राडार को संयुक्त रूप से स्थापित किया गया है। मतलब कि हिमस्खलन का पहले से ही पता लगा सकने वाला ये राडार है जो कि अभी हाल ही में इंडियन आर्मी के द्वारा लॉन्च कर दिया गया है। कहाँ? सिक्किम में। सिक्किम कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा राज्य है भारत का जो कि तीन तरफ से, तीन देशों से घिरा हुआ है। तो देखो नेपाल, यहाँ चीन और यहाँ भूटान, तीन देशों से घिरा हुआ है सिक्किम, जिसकी कैपिटल हो जाएगी गंगटोक। मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग, राज्यपाल गंगा प्रसाद हो जाएंगे। अभी हाल ही में यहाँ ब्लू ट्यूब को राज्य की पक्षी डिक्लेयर किया गया है। जैविक खेती लागू करने वाला भारत का पहला राज्य यदि पूछा जाए तो ये सिक्किम ही हो जाएगा। ये भारतीय संघ में ना उन्नीस सौ पचहत्तर में शामिल हुआ था, सोलह मई उन्नीस सौ पचहत्तर को। रिसेंटली इसने अम्मा अम्मा ने वाहिनी योजना की शुरुआत की है। भारत का पहले की बात की जा रही है तो असम के बारे में यदि मैं बात करूं तो असम में भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ? असम के जोगी गोपा में। फिर दिल्ली में भारत का पहला वॉर मेमोरियल यानी कि युद्ध युद्ध स्मारक आप रिलेट कर सकते हो। और मणिपुर में दुनिया का पहला तैरता हुआ national park, floating national park Keibul Lamjao आप लोगों को याद रखना है। अगला प्रश्न है, जम्मू कश्मीर का पहला मल्टीप्लेक्स कहाँ ओपन किया गया है? तो रिसेंटली श्रीनगर। श्रीनगर ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो झेलम नदी के किनारे। इसी श्रीनगर में पहला मल्टीप्लेक्स ओपन किया गया है। पाँच सौ बीस सीटों वाले यहाँ तीन मूवी थिएटर होंगे। एनॉक्स ने इस सिनेमा हॉल को बनाया है। मनोज सिन्हा जो कि यहाँ के राज्यपाल है, इन्होंने इसका उद्घाटन किया है। श्रीनगर राजधानी है। वैसे देखिए नया यू टी दो हज़ार उन्नीस में ही बन गया था। लोकसभा सीटें, राज्यसभा सीटें पांच और चार है। नेशनल पार्क में दचीग्राम, किश्तवाड़, सलीम अली नेशनल पार्क यही है। झीलों में डल लेक, जहां एस बी आई ने अपना फ्लोटिंग ए टी एम यानी कि तैरता हुआ ए टी एम लॉन्च किया है। इसके अलावा वूलर झील जो कि सबसे मीठे पानी की लेक है भारत में, मानसबल, शेषनाग, अनंतनाग, बैरीनाग, नागिन, ये सभी जम्मू कश्मीर में स्थित लेक हो जाएंगे। श्रीनगर से आप लोगों को यह भी याद रखना है कि भारत का पहला जो इग्लू कैफे है ना, ये यहीं ओपन किया गया था। जबकि सियाचिन ग्लेशियर दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र है, जहां भी हाल ही में इंटरनेट सर्विस की शुरुआत है जो कि शुरू हो चुकी है।
सांबा सौ प्रतिशत वैक्सीनेशन वाला ये भारत का पहला जिला बना था जम्मू कश्मीर का, और डोडा भी यहीं का एक प्रसिद्ध जिला है। हीरो मोटोकॉर्प ने इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की स्थापना करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो एच पी सी एल के साथ ये समझौता कर लिया गया है। ऊपर में जो कंपनीज के नाम लिखे सभी मैंने क्या बताया था, ये महारत्न कंपनीज हैं। कल पढ़ाया था ना मैंने महारत्न कंपनी के बारे में। तो हीरो मोटोकॉर्प ने रिसेंटली एच पी सी एल के साथ समझौता किया है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के साथ। मतलब कि जो टू व्हीलर्स हैं, दो पहिया वाहन है, इनके लिए चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्थापित किया जाएगा। सबसे पहले तो देखिए जो एच पी के स्टेशन है मौजूदा रूप से पहले वहीं ये चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए जाएंगे, बाद में फिर अब अदर कमर्शियल साइट में स्थापित होने हैं। उन्नीस सौ चौरासी में हीरो मोटोकॉर्प की स्थापना हुई। पहले हीरो और होंडा एक ही हुआ करते थे, फिर बाद में दोनों का डिवीजन हो गया था। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर, संस्थापक इसके ब्रजमोहन लाल <clears throat> Munjal, सी ई ओ पवन मुंजल हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, समुद्री पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए ग्रीन फिन्स हब के नाम से वैश्विक डिजिटल प्लेटफॉर्म ये किसने लॉन्च किया है? तो रिसेंटली ना जो यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम है, इसने ग्रीन फिन्स हब इस नाम से वैश्विक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो कि ये लॉन्च कर दिया है। सबसे पहले यदि मैं बात करूं इस ग्रीन फिन्स हब की, तो ये ये जो हब है अब तक का पहला समुद्री सॉरी वैश्विक यानी कि ग्लोबली समुद्री पर्यटन उद्योग मंच है। तो ये स्थायी समुद्री पर्यटन को बढ़ावा देने का कार्य करता है। तो यू एन ई पी ने इसके साथ समझौता कर लिया है। दुनिया भर में डाइविंग और स्नॉर्कलिंग ऑपरेटर के साथ वैश्विक डिजिटल प्लेटफॉर्म है ये। इसका उद्देश्य डाइविंग और स्नॉर्कलिंग को बढ़ावा देने के लिए पर्यावरण के अनुकूल दिशाओं में कार्य कर रहा है। समुद्री पर्यटन के लिए ये एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त पर्यावरण मानक प्रदान करता है और फिर इसकी मजबूत मूल्यांकन प्रणाली अनुपालन को मापती है। इसके कुछ पैरामीटर है, पैरामीटर मैंने कुछ ऐड किया नहीं है कि किस किस पैरामीटर पर ये कार्य करती है। हालांकि आपको लिखने के लिए तो नहीं आएगा, लेकिन तब भी यदि क्वेश्चन में ये रिविजन के लिए ऐड करूंगी तो ग्रीन फिन्स हब के जो महत्व है और इसके जो परिचय वगैरह हैं ये अलग स्लाइड में ऐड करके आप लोगों को अलग से बता दूंगी। समझौता किया गया है यू एन ई पी के साथ, तो यू एन ई पी के द्वारा, यू एन ई पी यानी कि यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम, इसकी स्थापना पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर में की गई, इसलिए पाँच जून को हम एनवायरनमेंट डे के रूप में मनाते हैं। हेडक्वार्टर इसका नैरोबी केन्या में हो जाएगा। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की अभी हाल ही में सतहत्तरवीं बैठक संपन्न हुई है। कहाँ संपन्न हुई है? न्यूयॉर्क में। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में यदि मैं बात करूँ तो भारत इसका अस्थायी सदस्य है। दो साल के लिए सदस्यता मिलती है अस्थायी सदस्यों को, स्थायी सदस्य केवल पांच है। World Health Organization Geneva Switzerland में इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा।
कल मैंने पूछा था ई ई एफ की मेजबानी कौन कर रहा है? रशिया। ई ई एफ इनकी पूर्वी आर्थिक मंच। आज का सवाल है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन बने? आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और फिर नेक्स्ट वीडियो सेम इसी टाइम में कल अपलोड होगा, बारह बजे डेली की टाइमिंग है। कल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.